नमस्कार, स्वागत है आपका NewsroomPost में। मैं हूं आपके साथ Roshni Singh. Elvish Yadav snake venom case किसी thriller film की तरह बन गया है। हर पल कोई नया ट्विस्ट देखने को मिल रहा है। अब अगर हम इस केस में लेटेस्ट ट्विस्ट की बात अगर की जाए तो ये है कि elvish Yadav ने पुलिस के सामने snakevenom सप्लाई करने की बात कबूली नहीं है। ये हम नहीं बल्कि elvish Yadav के माता-पिता कह रहे हैं। Elvish Yadav के गिरफ्तार के दो दिन के बाद उनके माता-पिता ने एक interview दिया। एक interview में उन्होंने बताया कि Elvish Yadav ने पुलिस के सामने कभी snakevenom सप्लाई की बात कबूली ही नहीं है, जबकि Elvish Yadav की गिरफ्तारी के बाद media में रिपोर्ट्स आई थी कि Elvish Yadav ने पुलिस के सामने अपना जुर्म कबूल कर लिया है। इन रिपोर्ट्स में पुलिस को भी कोट्स किया गया था, जबकि अब ये बात सामने आई है कि Elvish Yadav ने पुलिस के सामने ऐसा कोई कन्फेशन किया ही नहीं है। ये बात एल्विश के माता-पिता ने एक interview के दौरान बताया। एल्विश के माता-पिता ने उत्तर प्रदेश पुलिस और योगी सरकार पर भरोसा जताते हुए ये कहा है कि उन्हें पूरा भरोसा है कि उनके बेटे को न्याय मिलेगा। उन्होंने media में बार-बार ये बात भी स्पष्ट किया है कि उनका बेटा किसी साजिश का शिकार हो गया है। ये साजिश किसने की है और क्यों की है, इसका खुलासा उन्होंने नहीं किया, लेकिन उनका मानना है कि एल्विश की पॉपुलैरिटी की वजह से ही उनके कई दुश्मन बन गए। आपको बता दें कि रेव पार्टीज में सांप का जहर सप्लाई करने के मामले में Elvish Yadav फिलहाल जेल में बंद है। उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में रखा गया है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें।